अपूर्ण मंदिर में अगर प्रतिष्ठा की गई तो उसमें दैवी शक्ति नहीं, आसुरी शक्ति आकर के विराजमान होगी, जो सनातन धर्मियों को परेशान करेगी और अनिष्ट होगा।
22 जनवरी 2024 ayodhya में राम मंदिर में प्रभु राम की प्राण प्रतिष्ठा की गई। प्राण प्रतिष्ठा का समय सवा बारह से बारह पैंतालीस तक का था और उसके ठीक 12 घंटे बाद आता है एक तेज भूकंप। रात 12 बजे बृहस्पतिवार को ही भूकंप के ऐसे झटके महसूस हुए कि चीन से लेकर नेपाल से लेकर पूरे भारत में कई जगह पर इन झटकों को महसूस किया गया। ayodhya में भी ये झटके महसूस किए गए। यूं तो बताया गया है कि राम मंदिर ढाई हजार साल तक तमाम तरह के भूकंप को झेल सकता है, लेकिन मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा के ठीक 12 घंटे बाद भूकंप का आना, लोगों के दिलों में डरों का बैठ जाना, घरों से बाहर निकल जाना, ये कुछ और ही संकेत करता है। इतने बड़े स्तर पर पूजा होना जिसमें देश नहीं बल्कि दुनिया भर से लोग शामिल हुए हों, उसके बाद अच्छे की कामना हर व्यक्ति करता है, लेकिन यहाँ पर जिस तरह से ठीक 12 घंटे में इतना बड़ा भूकंप आया, उसके बाद चर्चाएं कुछ और शुरू हो गई हैं। कहीं प्रभु राम यहाँ पर नाराज तो नहीं, क्योंकि जिस तरह से हिंदू धर्म शास्त्र के shankaracharya लगातार नाराज चल रहे थे और उनका ये कहना था कि इस मंदिर में जिस तरह से प्राण प्रतिष्ठा हो रही है उसके बाद असुर शक्तियों का निवास हो जाएगा और असुर शक्तियां फिर विनाश करेंगी। तो क्या shankaracharya की बात यहीं साबित तो नहीं हो रही है? क्योंकि उनका ये कहना था कि ये अशुभ संकेत है। क्या वाकई में राम की प्राण प्रतिष्ठा के बाद अशुभ संकेत शुरू हो गए हैं? क्या वाकई में शंकराचार्यों की नाराजगी सही थी? क्या हिंदू धर्म के शास्त्रों के अनुसार मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा सही तरीके से नहीं हुई है? अभी तक तो ये सिर्फ टीवी की खबरों तक चल रहा था, लेकिन ठीक 12 घंटे में इस तरह का भूकंप आना कई सवाल खड़े कर देता है, क्योंकि इस तरह से भूकंप आया कि रात में धरती हिल गई और दिन में पूजा की गई थी। इसके बाद हिंदू धर्म शास्त्र बहुत कुछ कहता है। वो ये सवाल खड़े करता है कि क्या वाकई में जो भी पूजा की गई वो सही तरीके से हुई, क्योंकि पूजा करने के तमाम तरीकों पर सवाल उठाए गए और वो सवाल किसी और ने नहीं, हिंदू धर्म शास्त्र के सबसे ज्ञानी shankaracharya ओं ने उठाए। वो खुद वहां पर मौजूद नहीं हुए क्योंकि उनका ये कहना था कि ये पूजा ठीक नहीं हो रही है और जिस राम की प्राण प्रतिष्ठा पहले से ही यहाँ है, जहां पर खुद प्रभु राम ने अपने दर्शन दिए हो, वहां पर दोबारा से प्राण प्रतिष्ठा करना सही नहीं है। तो क्या वाकई में जो कुछ भी shankaracharya ने कहा उसके परिणाम अब देखने को मिल रहे हैं? हालांकि इस तरह से भूकंप का आना कुछ नया भी नहीं है। अक्सर इस तरह के भूकंप के झटके झेले जा रहे हैं। हिमालयन रेंज में ये पहले से ही तमाम वैज्ञानिकों द्वारा बताया गया है कि अगले आने वाले कुछ वक्त में भूकंप के झटके आते रहेंगे और उन्हीं में से एक झटका ये था। लेकिन ठीक 12 घंटे बाद पूजा के इस तरह का भूकंप आना, जिसका रिएक्टर स्केल पर तीव्रता 8 रही। 8 का मतलब समझते हैं आप, 8 की तीव्रता का भूकंप बहुत बड़ी तबाही लेकर आता है। कुछ दिन पहले इसी तरह से जापान में भूकंप आया था, नेपाल में भूकंप आया था और भी कई जगह पर लगातार भूकंप के झटके आते रहे हैं। लेकिन अब लोग इसे पूजा के साथ जोड़कर देख रहे हैं। क्या वाकई में प्रभु राम की प्राण प्रतिष्ठा सही तरीके से हुई है? और अगर नहीं हुई है तो क्या वाकई आसुरी शक्ति अपना प्रभाव दिखा रही है?